नमस्कार दोस्तों, ऑटो अपडेट्स में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम दोस्तों बात करेंगे Kia Seltos और Kia Sonet के अपग्रेडेड और रिफ्रेश्ड वेरिएंट के बारे में। So kindly connect with us till the end and subscribe our channel you auto updates. दोस्तों, किया के बारे में बात करें तो किया ने हाल ही में अपने दोनों एसयूवीज यानी कि Kia Seltos और Kia Sonet दोनों के रिफ्रेश्ड वेरिएंट को मार्केट में लॉन्च किया है। दोनों ही गाड़ी सत्रह नए अपडेट के साथ मार्केट में आने के लिए रेडी है और उसकी बुकिंग चालू हो गई है। सोनेट की शुरुआती कीमत 6.79 लाख से स्टार्ट हो रही है। दोस्तों, Kia Seltos की बात करें तो Kia Seltos की स्टार्टिंग प्राइस 9.95 लाख से चालू हो रही है और seltos को सात नए वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, जिसमें तीन इंजन ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। दोनों ही कार में अपनी कंपनी का नया लोगो देखने को मिलेगा। 2021 Sonet और Seltos के स्पेसिफिकेशन की बात करें तो दोनों ही कार में सत्रह नए अपडेट्स मिले हैं। इनमें ऑटोमेटिक वेरिएंट में शिफ्टर भी शामिल है। यह नया फीचर 2021 Seltos के GTX plus variant में मिलेगा और Sonet के सभी वेरिएंट्स में यह फीचर देखने को मिलेगा। कंपनी ने Seltos में iMT technology का भी यूज़ किया है। ये 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन HTK plus variant में मिलेगी। दोस्तों, दोनों ही कार के इंजन ऑप्शंस की बात करें तो Seltos में 1.4 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन जो कि GTX optional variant में ऐड किया है। Seltos में 1.5 लीटर स्मार्ट स्ट्रीम पेट्रोल और 1.4 litre smart stream turbo petrol engine add किया है, जबकि 1.5 litre CRDI VGT option diesel diesel में अवेलेबल रहेगा। इंजन को six speed manual, IMT, IVT और सेवन स्पीड डीसीटी जैसे ऑप्शन से जोड़ा गया है। दोस्तों, सोनेट की बात करें तो सोनेट के पॉपुलर वेरिएंट HTX में सेवन स्पीड डीसीटी और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन दिया जाएगा। इसमें वन लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन में सेवन स्पीड डीसीटी और 1.5 लीटर डीजल इंजन में six speed automatic transmission options available रहेगा। HTX variant में 1.2 litre naturally aspirated engine, 1 litre turbo petrol engine, 1.5 litre diesel engine का ऑप्शंस मिलेगा। इसमें five speed manual, six speed manual, six speed IMT, six speed torque converter, seven speed DCT का ऑप्शंस दिया जाएगा। तो ये तो बात थी दोस्तों Kia Sonet और Kia Seltos के रिफ्रेश्ड वेरिएंट के बारे में।
अब देखना ये होगा कि ये दोनों ही एसयूवीज रिफ्रेश होके मार्केट में कितना धूम मचाती है। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, कभी और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.